किसान भाइयों, पिछले साल अक्टूबर महीने में हमने beans लगाया था और हमने पोल टाइप का भी beans लगाया था और बुश टाइप का भी beans लगाया था। वहाँ से कुछ सीड हमारे बचे रह गए थे और इस बार हम जब सीड की बुआई कर रहे थे तो पुराने सीड हम ढूंढ रहे थे, तो यहाँ से हमें कुछ सीड मिले हुए हैं। अब हम इस कन्फ्यूज़न में हैं, ये बुश टाइप का beans है या पोल टाइप का beans है। और इस साल हम यहाँ पर बरसात के समय में इस beans की बुआई करके यहाँ पर ये ट्रायल करने वाले हैं कि क्या बरसात के समय में उत्तर प्रदेश में beans हो सकता है या नहीं। वैसे हिमाचल प्रदेश में beans का उत्पादन इस समय हो रहा है, वहाँ पर जो beans की बुआई होती है ये मई और जून के महीने में किया जाता है और वहाँ पर इस समय beans की हार्वेस्टिंग ली जा रही है। किसान भाइयों, यहाँ पर हमारा जो एप्पल बेड लगा हुआ है और दूसरी लाइन यहाँ पर ये 16 फीट के गैप में है। बीच में हमारे 8 फीट की दूरी पर हम यहाँ पर एक लाइन में करेला लगाए थे, जो कि हमारा लंबा वाला करेला है और इसको हम झालर पर भी चढ़ाएंगे। तो यहाँ पर जो बीच बीच में गैप बचा हुआ है, जहाँ पर करेले का जमाव नहीं हुआ है, यहाँ पर हम ये beans लगा रहे हैं। कन्फ्यूजन ये है कि ये पोल टाइप का beans है या बुश टाइप का beans है। तो अगर बुश टाइप का beans हुआ तो, तो ये झालर पर नहीं चढ़ेगा, तो हमारा यहाँ पर जो झालर बनाने का जो स्ट्रक्चर रहेगा वो बेकार जाएगा, क्योंकि करेले का जमाव काफ़ी दूर दूर हुआ है। तो इसलिए करेले के बगल में, जैसे कि यहाँ पर करेला लगा है, तो इसके बगल में एक होल में हम यहाँ पर beans की बुआई करेंगे और beans के बाद यहाँ पर जो बगल वाला होल है इसमें हम यहाँ पर बोड़ा लगा रहे हैं। बोड़े को कहीं कहीं बरबटी भी कहते हैं। ये जो हमारा बोड़ा है ये पोल टाइप का बोड़ा है। यहाँ पर हम दो सीट बोड़े का लगा रहे हैं और हर एक होल में दो सीट बोड़े का हम उधर भी लगाए हैं और कुछ साइड में हमने बोड़े की बुआई किया हुआ है। और फिर इधर ये करेला आ गया। इसी तरीके से करेले के बाद फिर यहाँ पर एक beans हो जाएगा और फिर यहाँ पर दो सीट बोड़े का हो जाएगा। किसान भाइयों, यदि ये हमारी beans जो है ये बुश टाइप की होती है तो इसका पौधा छोटा होगा, तो बगल में हमारा जो बोड़ा है ये भी बढ़ेगा और इधर से करेला भी बढ़ेगा। तो इस तरीके से झालर पर पूरा इसमें गैप फिलिंग हो जाएगी। एक तरफ से बोड़ा इसमें फिल कर लेगा, दूसरी तरफ से करेला। और यदि हमारा beans भी ये पोल टाइप का हो गया है तो क्योंकि यहाँ पर जो झालर दिया जा रहा है ये 16 फीट के गैप में है, मतलब कि यहाँ पर बेर है, बेर के बाद फिर दूसरी लाइन जो बेर की, इसमें बीच में 16 फीट का गैप है और इसी में एक लाइन में हमारा झालर जा रहा है। तो यहाँ पर यदि ये घना भी हो जाता है तो काफ़ी गैप यहाँ पर बचा रहेगा, तो इस वजह से यहाँ पर कोई नुकसान होने की संभावना नहीं है। यदि ये भी पोल टाइप का आता है तो इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। किसान भाइयों, जैसे beans जो है पोल टाइप का और बुश टाइप का होता है, इसी तरीके से बोड़ा भी पोल टाइप का होता है और बुश टाइप का होता है। किसान भाइयों, beans की बात करें, ये हमारे क्षेत्र के लिए एक नई सब्जी है। हम तीन साल से beans ki kheti कर रहे हैं। शुरुआत में तो मंडी में बिक्री नहीं होती थी, लेकिन अब धीरे धीरे मंडी में इसकी बिक्री होने लगी है और इसका काफ़ी अच्छा रेट रहता है। तो यदि बरसात के समय में beans ki kheti सफल हो जाती है तो इसका हमें एक अच्छा रेट मिलने की संभावना रहेंगी, क्योंकि अक्टूबर और नवंबर महीने की जो लगन होती है उसमें हमारे यहाँ बाहर से beans आती है और काफ़ी अच्छे रेट में beans बिकती है। तो इसलिए हम यहाँ पर कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि beans ki kheti में यदि हम जुलाई और अगस्त महीने में सफल हो जाते हैं तो हमें एक अच्छा रेट मिलने की संभावना रहेंगी। किसान भाइयों, आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और एक नई वीडियो के साथ जल्दी आप लोगों से मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।